So hello guys, welcome back to the channel. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, बहुत सारे ऐसे YouTube videos पर आप देखे होंगे, बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर्स जो हैं वो लोग छोटे-छोटे यूट्यूबर्स को गाइड करते हैं कि Thumbnail एकदम कैची बनाओ, वीडियो कैसा भी हो। अगर Thumbnail तुम अच्छा बनाओगे, अच्छा लगाओगे तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा रैंक करेगा, वीडियोज़ में व्यूज़ बहुत ज़्यादा आएंगे, सब्सक्राइबर्स आएंगे, आप चैनल ग्रो कर लीजिएगा। तो गाइज़, कितना सच है कि आप अगर Thumbnail अच्छा बनाते हैं तो वीडियोज़ पर व्यूज़ आएंगे ही, और अगर Thumbnail अच्छा नहीं बनता है तो क्या आपके वीडियो रैंक नहीं करेंगे या वीडियोज़ पर व्यूज़ नहीं आएंगे? इसी सब सवालों का जवाब ढूंढने वाले हैं आज हम लोग इसी video में। तो आप video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप एक यूट्यूबर है तो इस चैनल को आप जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए ही मैं इस तरह का कंटेंट बनाता हूं। तो चलिएगा इस video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम लोग इसको दो पार्ट में बांटकर इसका आंसर को हम लोग जानेंगे, video के इनर पार्ट और video के आउटर पार्ट। आउटर पार्ट में गाइस डिस्क्रिप्शन, टाइटल, टैग्स ये सब आ जाएंगे, थंबनेल्स वगैरह, और इनर पार्ट में आएंगे video की क्वालिटी, एडिटिंग क्वालिटी और वॉइस का क्वालिटी यानी कि साउंड क्वालिटी। तो गाइज इस दो पार्टों में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे और आप लोगों को एग्जाम्पल भी देंगे कि मेरे साथ क्या हुआ था। मैं कुछ दिन पहले एक वीडियो को अपलोड किया था यूट्यूब पर और उसका Thumbnail उतना अच्छा नहीं था, लेकिन कॉन्टेंट जो है गाइज काफ़ी कमाल का था, एकदम यूनिक था और मेरे वीडियो पर काफ़ी अच्छा व्यूज़ आया है। लगभग सेवेंटी थाउजेंड प्लस का video में आपको व्यूज़ देखने को मिल जाएगा। मैं लिंक दे दूंगा इसी के डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हैं। उसका Thumbnail मैंने अभी तक चेंज नहीं किया। तो चलिए गाइस, video को हम लोग दो पार्टों में बांटकर इसका सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो गाइस, video का एडिटिंग जो है अहम रोल रखता है। अगर आप एडिटिंग अच्छा करते हैं, साउंड की क्वालिटी को आप अच्छा रखते हैं, आप समझाते हैं अच्छा कि आप कहना क्या चाहते हैं अपने ऑडियंस से। जैसे कि मान लीजिए आपका कोई एजुकेशन चैनल है और आप अपने व्यूअर्स को, आप अपने स्टूडेंट्स को किस तरह से पढ़ा सकते हैं जैसे कि उसको समझ में आ जाए एकदम इजीली, इजी लैंग्वेज में। जैसे एनिमेशंस वगैरह आपको एग्जांपल दे रहे हैं तो आपके साइड में एनिमेशंस आना चाहिए ग्रीन स्क्रीन में। इस तरह का video का इनर पार्ट का कंटेंट होता है। वॉइस क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी और एडिटिंग क्वालिटी भी अच्छा होना चाहिए और आप क्या समझाना चाहते हैं यानी कि कंटेंट, कंटेंट अच्छा होना चाहिए। ये हो गया इनर पार्ट। आउटर पार्ट में आप अगर टाइटल अच्छा लिखते हैं जो कि सर्चेबल हो, यूट्यूब पर कोई भी आता है तो आपके Videos डायरेक्टली उसको नहीं मिल जाता, वो कुछ लिखता है। जैसे कि टाइटल्स में आप कुछ भी ले सकते हैं, Thumbnail कैसे बनाएं, टाइटल्स कैसे लिखें, इस तरह का आपको जो है सर्चेबल टाइटल लिखना होगा ताकि जब यूज़र यूट्यूब पर आए और उससे रिलेटेड आपका कोई सर्च करे तो आपका कंटेंट जो है उसको सबसे पहले दिखाई दे। तो सबसे must होता है कि आपको टाइटल अच्छा से लिखना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में आप अपने video पर क्या दिखाना चाहते हैं, क्या आपने बताया है, इसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना चाहिए ताकि जब भी कोई सर्च करे डिस्क्रिप्शन से, से भी जो है कीवर्ड को लिया जाए, सर्च किया जाए और आपके वीडियो जो है उस तक पहुंचेगा। और गाइज थर्ड नंबर में आता है गाइज टैग।
टैग इतना इंपॉर्टेंट है गाइस, किसी भी वीडियो को रैंक कराने के पीछे टैग्स का बहुत बड़ा हाथ होता है, आपके Videos पर रीचेबल बढ़ता है। सबसे ज़रूरी है टैग्स लिखना। आप टाइटल डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा आप कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन टैग्स में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं। आपके वीडियो से रिलेटेड सारे टैग्स को आपको टैग लाइंस में लिखना चाहिए, तभी जाके आपका वीडियो रैंक करता है। और फोर्थ नंबर पे आता है Thumbnail. Thumbnail गाइज ऐसा होना चाहिए कि लोगों को समझ में आए कि आप वीडियो में क्या बताना चाहते हैं। इतना भी अच्छा Thumbnail नहीं हो कि लोग जो है उसको देखकर ही समझ जाए और आपके वीडियो पर एंटर ही ना करे। इससे क्या होगा गाइज, अगर आप Thumbnail बहुत अच्छा बना देते हैं, एकदम कैची बना देते हैं और वहाँ पर क्लिक करते हैं और अंदर में आपका कंटेंट अगर अच्छा नहीं मिलता उसको, तो वो गाइज 10 सेकंड या 20 सेकंड में जो है एग्जिट कर जाते हैं, जिससे आपका वीडियो का रिटेंशन काफ़ी ख़राब होता है और वो वीडियो जो है आगे चल नहीं पाता। इसीलिए आप Thumbnail अपने वीडियो के अकॉर्डिंग ही बनाइए। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। मेरे एक वीडियो सैमसंग फाइनेंस प्लस के लिए मैंने वीडियो बनाया था, काफ़ी अच्छा वीडियो था। Thumbnail उसका एकदम अच्छा नहीं था, सिर्फ मैंने जो है मेन पॉइंट्स को लिखा था कि इसमें मैं क्या बताने जा रहा हूँ। लोगों ने काफ़ी अच्छा प्यार दिया, आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया। उस वीडियो को लगभग सत्तर हज़ार से ज़्यादा लोगों ने देखा और काफ़ी अच्छा अप्रिशिएट किया मुझे। तो चलिए गाइज, मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पर मेरा एक वीडियो दिखाता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे वीडियो को यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर सैमसंग फाइनेंस प्लस का वीडियो है और लगभग एक साल पहले मैंने अपलोड किया था। वो दो वीडियो है यहाँ पर गाइज़ आप देख सकते हैं कि नीचे वाला वीडियो जो है सिक्सटी सेवन के के आसपास इसका व्यूज़ है और इसका आप Thumbnail देख सकते हैं, एकदम काफ़ी सिंपल सा Thumbnail है। और ऊपर वाला जो है how to uninstall Samsung finance plus application, ये भी गाइज लगभग सेवेंटी सिक्स के व्यूज़ है इसमें।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा वो दोनों वीडियो सैमसंग फाइनेंस प्लस का, ये काफ़ी अच्छा व्यूज़ गया मेरा 67 के और 76 के, लगभग सत्तर हज़ार के आसपास का व्यूज़ है। और आप लोगों ने देखा कि Thumbnail भी उतना अच्छा नहीं है जितना ज़रूरी था, एकदम सिंपल Thumbnail मैंने बनाया था, एक ग्रीन कलर में एक ब्लैक कलर में। और गाइज आप लोगों ने देखा कि व्यूज़ मेरा उतना ख़राब नहीं है, पाँच हज़ार सब्सक्राइबर है और एक साल पहले तो उससे भी कम सब्सक्राइबर था, लेकिन व्यूज़ काफ़ी अच्छा मिला है। इसका मतलब मेरे Videos का रिटेंशन काफ़ी अच्छा था। मैं जो समझाना चाहता था ऑडियंस को, ऑडियंस ने समझा, देर तक देखा, लगभग लास्ट तक देखा। और जो है यूट्यूब गाइस जितना देर तक कोई भी वीडियो ऑडियंस देखता है उसी वीडियो को वो और ज़्यादा रिकमेंड में डालता है लोगों का, और रिकमेंड में डालता है अगर उसका ज़रूरत पड़ेगा उस कैटेगरीज को लेकर तो वो क्लिक करके आपके वीडियो ज़रूर देखेंगे, व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा आएगा। इसीलिए गाइज आप Thumbnail बनाने के पीछे मत रहिए, आप अपने कंटेंट को इम्प्रूव कीजिए, आपका वीडियो क्वालिटी, साउंड क्वालिटी और आपका कंटेंट जो कि आप समझाना चाह रहे हैं, जिस चीज़ के बारे में आप बताना चाह रहे हैं आपके ऑडियंस को, वो अच्छा से समझे ईजी वे में, ईजी लैंग्वेज में। तो गाइज Thumbnail कोई ऐसा मायने नहीं रखता, अगर आप सिंपल सा Thumbnail भी बनाते हैं और अगर आपके कंटेंट में दम है तो आपका वीडियो ज़रूर रैंक करेगा, हंड्रेड परसेंट रैंक करेगा, वायरल भी होगा।
आप सक्सेसफुल भी होंगे यूट्यूब पर। तो गाइज आपको रेगुलर वीडियो बनाना चाहिए, कंटेंट आपको अच्छा लाना चाहिए, क्वालिटी इंप्रूव करना चाहिए, आपका वीडियो जरूर रैंक करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आप एक नया यूट्यूबर है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह का वीडियो आपको मिलता रहेगा। नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you and धन्यवाद।